मित्रों, हमने क्रियापद के बारे में जाना है। क्रिया कब हो रही है, यह भी जानना आवश्यक है। आइए इन वाक्यों को पढ़िए।
निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए। एक, हम भी तुम्हारे साथ चलते हैं। दो, आज स्कूल में छुट्टी है। तीन, रमेश बाग में खेलता है।
उपर्युक्त वाक्यों में कुछ शब्द रेखांकित है, जैसे कि चलते है, छुट्टी है, खेलता है। यह शब्द क्रिया हो रही है ऐसा बोध कराते हैं। क्रिया क्रिया के जिस रूप से क्रिया होती है या क्रिया हो रही हो ऐसा बोध होता हो, उसे वर्तमान काल कहते हैं।
अब इन वाक्यों को पढ़िए। निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए। एक, मीना कल मुंबई गई। दो, हेमंत ने पत्र लिखा। तीन, माँ ने दिया जलाया। चार, गीता ने पानी पिया।
इन वाक्यों में रेखांकित शब्द ध्यान से देखिए। गई, लिखा, जलाया, पिया, क्रिया पूरी होने का बोध कराते हैं। क्रिया के जिस रूप से क्रिया हो गई है ऐसा बोध होता हो, उसे भूतकाल कहते हैं।
बाल दोस्तों, अब इन वाक्यों को ध्यान से पढ़िएगा। निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए। एक, अब्दुल कल आएगा। दो, लड़के शाम को खेलेंगे। तीन, मीना गुड़िया खरीदेगी। चार, डाकिया डाक लाएगा।
यहां आप समझ सकते हैं कि आएगा, खेलेंगे, खरीदेगी, लाएगा शब्दों से क्रिया हुई नहीं परंतु होने वाली है ऐसा बोध होता है। क्रिया के जिस रूप से क्रिया होने वाली हो ऐसा बोध होता हो उसे भविष्य काल कहते हैं। क्रिया के जिस रूप से क्रिया के समय उसकी पूर्णता या अपूर्णता का बोध होता हो उसे काल कहते हैं।
काल के प्रमुख तीन भेद हैं। एक, वर्तमान काल। दो, भूतकाल। तीन, भविष्य काल।